नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे सफलता पा सकते हैं। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको 10 ऐसी बातें बताएंगे जिनसे आप 100% सफलता पा सकते हैं। तो ये 10 बातें सुनने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, वास्तु विज्ञान में हमारे पूर्वजों ने अपने दिव्य ज्ञान से ऐसे अनेक तथ्यों को शामिल किया है जो कि किसी भी भवन के रहवासियों को शांतिपूर्वक रहने में परम सहायक होते हैं। इन सभी तथ्यों में क्यों और कैसे की कोई गुंजाइश ही नहीं है दोस्तों, क्योंकि प्रयोगकर्ता को होने वाले प्रत्यक्ष लाभ ही इसके प्रमाण होते हैं। तो ऐसे 10 अत्यंत सरल और प्रभावी एवं सार्थक प्रयोग हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, जिन्हें अपनाकर आप सुखी, स्वस्थ, समृद्ध और सफल हो सकते हैं। तो दोस्तों, पहली बात हम आपको बताते हैं, घर में नित्य ईश्वर का भजन पूजन अवश्य होना चाहिए। पूजन करने वाले सदैव पूर्वाभिमुख अथवा उत्तराभिमुख होकर पूजन करें। घर में घी का दीपक अवश्य जलाएं। घर के प्रत्येक कमरे में एक बार प्रकाश जरूर फैलाना चाहिए, अर्थात घर के प्रत्येक कमरे को दिन में भले ही कुछ क्षणों के लिए ही किंतु प्रकाशित अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, बताते हैं कि प्रत्येक घर में नित्य सुबह सवेरे और संध्या के समय एक छोटा सा गाय के गोबर से निर्मित कंडा जलाकर उस पर एकमात्र चुटकी भर चावल में घी मिलाकर डालना चाहिए। इस प्रयोग के नित्य करने से घर में आधी व्याधियों का नाश होता है और घर की उन्नति होती है और घर के जो भी आदमी है वो सफलता की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों, कहते हैं कि प्रत्येक घर में तुलसी का पौधा, सीता अशोक, आंवला, हर श्रृंगार, अमलतास, निर्गुंडी इत्यादि में कम से कम 2 पौधे अवश्य होने चाहिए। ये अमन एवं समृद्धि वर्धक होते हैं। कैक्टस का घर में होना अशांति देता है। दोस्तों, बताते हैं कि घर में बनने वाले भोजन में से प्रत्येक प्रकार का थोड़ा थोड़ा पदार्थ एक अलग प्लेट में भोजन बनाने वाली महिला पहले निकालकर हाथ जोड़कर वास्तुदेव को समर्पित करें और फिर घर के अन्य सदस्यों को भोजन कराएं। फिर चाहे कोई भी सदस्य कभी भी भोजन क्यों न करें, ऐसा करने से वास्तु देवता उस घर पर सदैव प्रसन्न रहते हैं। बाद में प्लेट में निकाला गया पदार्थ गाय को खिला दें। कहते हैं घर में टूटी फूटी मशीनों को ना रखें। जितनी जल्दी हो सके कोई भी टूटी हुई अथवा विकृत मशीन को, चाहे वो छोटी हो अथवा बड़ी, घर से बाहर कर देनी चाहिए। इनके घर में रहने से मानसिक तनाव तथा शारीरिक व्याधियां उस घर के रहवासियों को घेरने लगती है।
बताते हैं कि जिस घर में एक पाए का पाटा रहता है वहां आर्थिक हानि एवं मानसिक तनाव दृष्टिगोचर होते हैं। अतः घर में ऐसा एक पाए का पाटा कभी नहीं रखना चाहिए। घर में कहीं भी झाड़ू को खड़ी करके नहीं रखनी चाहिए। इसी प्रकार उसे ना तो ऐसी जगह रखनी चाहिए जहां उसे पैर लगे या उसे लांघा जाता हो। ऐसा होने पर घर में बरकत नहीं होती है, धनागम के स्रोतों में कमी आती है, यानी कि जो आपके धन के स्रोत है, जो आपके बिजनेस है, उनमें कमी आएगी। दोस्तों, कहते हैं कि घर के पूजा घर में 3 गणेश की पूजा नहीं होनी चाहिए। 3 होने पर वहां एक और रख दें या फिर उसमें से एक को विसर्जित कर दें, अन्यथा उस घर में अशांति का साम्राज्य बना रहता है। इसी प्रकार 3 माताओं तथा 2 शंखों का एक साथ पूजन भी वर्जित है। दोस्तों, आगे लास्ट में 10वीं बात बताई गई है कि घर के ईशान्य क्षेत्र में यानी कि उत्तर पूर्वी क्षेत्र में कोई भी पालतू जानवर ना बांधे। कुत्ते, मुर्गे एवं भैंसों के संबंध में तो और भी सावधान रहें, अन्यथा घर में परेशानियों का अंबार लगा रहेगा। तो दोस्तों, ये थी वो 10 बातें, 10 वास्तुशास्त्र के ज्ञान, जिनको अगर आप अपनी लाइफ में, अपने घर में लागू करते हैं तो आपका जीवन, आपका घर सफलता से भर उठेगा, खुशी से जगमगा उठेगा। तो अगर आपको ये 10 बातें अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आने वाला नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.